I C I C I bank को आज के दिन हम trade कर रहे हैं। इसको हमने शॉर्ट साइड की तरफ एक अपनी एंट्री बनाई है आठ सौ ग्यारह रुपये चौदह पैसे पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग आई सी आई सी आई बैंक को समझेंगे, क्यों हमने इसको शॉर्ट किया है, क्या एनालिसिस है हमारी हायर टाइम फ्रेम की और क्या एनालिसिस है हमारी लोअर टाइम फ्रेम की, एंट्रीज के प्रोसेस में आठ सौ ग्यारह चालीस क्यों है एंड स्टॉप लॉसेस वगैरह मेरे क्या हैं। तो शुरू करते हैं अपना ये आज का वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा। So thank you and welcome to the studio. So I C I C I bank के अंदर हम लोग सबसे पहले तो अपनी ट्रेड बुक ओपन, तो यहाँ पर आप देखेंगे पोजीशन बुक में टोटल नौ सौ पचहत्तर क्वांटिटीज़ के साथ ये ऑर्डर हमने अपना एग्जीक्यूट किया था एंड अभी तक कोई भी स्टॉप लॉस ऑर्डर वगैरह इस पर हमने नहीं लगाया है। सो ऑर्डर बुक में आपको सिर्फ एक ऑर्डर दिखेगा, सेलिंग का ऑर्डर नौ सौ पचहत्तर क्वांटिटीज़ का। सो, इसके अंदर एक टास्क अपना है स्टॉप लॉस लगाने का। सो स्टॉप लॉस लगा देते हैं। स्टॉप लॉस लगाने को ऐसी जल्दबाजी नहीं थी हमें, because जिस रेंज से हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में इसको शेयर भी किया है, जिस रेंज से उसी रेंज से हम इसको trade भी कर रहे हैं एंड ये रेंज स्ट्रॉन्ग रेंज है। सो, थोड़ी बहुत रिजेक्शंस का हम वेट कर रहे थे। आई सी आई सी आई बैंक के लिए आज का जो मेरा स्टॉप लॉस निकल करके आया आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे का मेरा स्टॉप लॉस है। सो कैलकुलेटेड क्वांटिटीज़ ही हैं इसके ऊपर। सो आठ सौ तेरह नब्बे एंड स्टॉप लॉस यहाँ पर हम लोग लगा देते हैं अपना। So square of N S C S L market paste. Okay, आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे पर बाइंग का अपना एक स्टॉप लॉस हमने पुट कर दिया है। Perfect. So successfully placed order and order perfect. Nine seventy five quantities का आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे पर मेरा ऑर्डर लग चुका है एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है एक हज़ार चार सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है, फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का। ओके, सो ऑर्डर बुक यहीं पर हम लोग अपनी क्लोज करते हैं एंड अब आते हैं वापस अपने स्टॉक। देखिए आई सी आई सी आई बैंक को जब आप लोग देखोगे तो बहुत बार हमने ये चीज़ आपको बताई हुई है ऑलरेडी कि जो स्विंग्स होते हैं ना, हायर टाइम फ्रेम के swings and lower time frames के स्विंग, इनका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। लो ये हाई बना, ये लो, अगेन ये हाई, ये एक लो, हाई लो, वापस प्राइस अप साइड की तरफ, ये वाला जो हाई है ना ये अपना काम करेगा। अगर प्राइस को नीचे की दिशा में गिरना है तो प्राइस यहीं से नीचे गिर जाएगा। आई सी आई सी आई बैंक को अगर हम ऑब्जेक्टिव होकर के सिर्फ आई सी आई सी आई बैंक को ऑब्जर्व करते हैं, इसको एनालाइज करते हैं, सो प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा है, अप साइड में जाते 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 आज वापस प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दे दी। अभी आई सी आई सी आई बैंक हम लोग देखेंगे, आई सी आई सी आई बैंक आज गैप अप ओपनिंग दे रहा है अपने। सो गैप अप ओपनिंग देने के बाद में इसने रिजेक्शंस इसी पॉइंट से ले लिए। अब अगर इसको ऊपर निकलना था तो जैसे इसने गैप अप किया वैसे ही ऊपर भी निकल जाए, बट वहीं से रिजेक्ट होने लग गया। रिजेक्शंस कैंडल जितनी सारी मिली हैं and stop losses higher time frame की कुछ एक कैंडल्स को, कुछ एक सिग्निफिकेंट कैंडल्स को लेकर के हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया। प्राइस अगर ऊपर में जाता है और मेरा स्टॉप लॉस जाएगा, अगर मेरा स्टॉप लॉस जाएगा तो फिर आई सी आई सी आई बैंक नीचे निकलेगा या फिर ऊपर ही निकल जाएगा। सो इस वजह से स्टॉप लॉस वहाँ पर हमने रखे हैं। हम लोग पॉइंट पर आते हैं अपने। आई सी आई सी आई बैंक ने गैप अप ओपनिंग की और एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस से रिजेक्ट होने लग गया। हमने वहाँ पर अपनी कंफर्मेशंस ली एंड वहाँ से हम इसको आज trade कर रहे हैं। तो ये तो बात हो गई ड्राइंग्स की। अभी आते हैं अपने चार्ट्स के ऊपर। यहाँ देखिए, ये एक गैप अप ओपनिंग है अपनी, हायर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो प्राइस ने रिजेक्शन किस पॉइंट से लिए हैं, अपने स्विंग्स। इसके स्विंग कहाँ पर बन रहे हैं, जब हाइस लोस हाइस और लोस को हम लोग मार्क, ये हाई लो और ये हाई ये लो। अगेन प्राइस ने देखिए तो ये वाला जो पॉइंट अपना बना, ये जो स्विंग पॉइंट बना, ये आज का अपना रेजिस्टेंस पॉइंट बना। ओके, सिर्फ और सिर्फ अपने ट्रेंड्स को ही देखते हुए नहीं, प्राइस में जब आप हायर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो प्राइस ने देखिए क्या किया है, जब ये अप साइड की तरफ जा रहा था ना, एक काम करते हैं चार्ट को समझने के लिए हम लोग ये जितनी भी रेंजेस हैं ना इन सब कर देते हैं डिलीट। ओके, प्राइस देखिए जब मेरा अप साइड की तरफ जा रहा था, अप में क्या था, तो ये दो कैंडल्स जो बनी थी ना मेरी tenth January and eleventh January, tenth and eleventh के बाद में प्राइस ने एक गैप अप ओपनिंग दे दी अपनी, है ना, एक गैप अप ओपनिंग दी और गैप अप ओपनिंग देने के बाद में हमारी इस रेंज को ब्रेक किसने किया था, ट्वेल्थ ऑफ जनवरी की कैंडल ने एक गैप अप ओपनिंग दी और उसके बाद में प्राइस ने अपने हाइज ब्रेक करने बंद किए और वापस से प्राइस नीचे की दिशा में गिर गया। यानी कि एक गैप अप कर देने के बाद में प्राइस ने हाई से लेकर के लो तक, यहाँ तक अपना एक स्विंग ड्रॉ किया और स्विंग के बाद में वापस से प्राइस ने देखिए क्या किया था, हाइज ब्रेक करने की कोशिश की थी, बट यहाँ से प्राइस मेरा रिजेक्ट हो गया और डाउन साइड की तरफ गिर गया था। आज ही मार्केट ने क्या किया, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ी जो बुलिश कैंडल हमको नजर आ रही है वो ये वाली है, इसके ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी के बाद में। और जो अभी हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि प्राइस ने एक गैप अप ओपनिंग दी, यहाँ से लेकर के गैप अप ओपनिंग जो दी वो अपने स्विंग्स के पास तक दी और यहाँ से प्राइस हमारा रिजेक्ट होने लगा। दोनों ही तरह से या फिर कहें तो तीन पॉइंट से अगर हम देख रहे हैं तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से, तो प्राइस के अंदर हमारी जो फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल है ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल फॉर्म हो रही है, एक इंपॉर्टेंट कैंडल बन रही है, because यहाँ से भी प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दी, आज भी प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दी और ये वाला जो अपना स्विंग है यहाँ से प्राइस हमारा रिजेक्ट होता हुआ दिख रहा है हमको। हम इसको मार्क कर ले। सारा का सारा आज जो मार्किंग है, सारा का सारा आज जो गेम करेगी वो सिर्फ और सिर्फ ये एक कैंडल करेगी इंटरडे सेशन के अकॉर्डिंग। जितनी भी लाइन्स हैं इन सबको कर देते हैं डिलीट। अब आ जाते हैं वापस हम लोअर टाइम फ्रेम पर। वीडियो को लाइक करते रहिएगा। लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे यहाँ पर जो अपनी एंट्री है आठ सौ ग्यारह रुपये चालीस पैसे की अपनी एंट्री थी आज की, और इस स्टॉप लॉस के लिए मे बी यहाँ पर हम लोगों ने आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे, थर्टीन पॉइंट जो है ना आठ सौ तेरह रुपये और आठ सौ तेरह पचास, ये रेजिस्टेंस पॉइंट्स है। तो यहाँ पर एग्जैक्ट थोड़ा सा बफर देकर के हमने आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे के अपने स्टॉप लॉस रखे हैं। अब बात आती है टारगेट्स की। सो टारगेट्स के लिए क्या करेंगे, एक कंडीशन में अगर प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरता है और गैप फिलिंग के मेथड के अकॉर्डिंग प्राइस को अपना ये जो गैप है, अगर ये गैप फिल करने के लिए आता है तो बहुत अच्छा टारगेट मिलेगा, बट ऐसी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं करेंगे जो कि अनरियलिस्टिक है। यहाँ पर किसी तरह का गैप फिलिंग वगैरह हम नहीं लेंगे क्योंकि बहुत बड़ा टारगेट ये हो जाएगा। हाँ, अगर प्राइस मेरा नीचे की दिशा तक गिरता है तो कल के सेशन के जो हाइज होंगे ना, यहाँ तक में भी चांस है कि प्राइस मेरा आ जाए। तो वेट करेंगे हम, बिल्कुल हाई भी नहीं, थोड़ा सा बफर देकर के अप साइड की तरफ। ये पॉइंट्स मेरे हो सकते हैं जहाँ से हम वेट करेंगे। प्राइस मेरा seven double nine point eight zero या फिर सेवन एट हंड्रेड का जो पॉइंट है वहाँ तक अपने प्रॉफिट्स बुक करने की कोशिश करेंगे। So entry and stop losses वगैरह ये सब आपको समझ में आएंगे। एंड टारगेट्स के लिए जो गैप फिलिंग का मेथड के अकॉर्डिंग ये वाला जो पॉइंट है, अभी देखा ना किस तरह से मार्किंग की हम लोगों ने, एग्जैक्ट यही पॉइंट हमारा टारगेट के लिए होगा। ओके, सो trade हमारा रनिंग है एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चले नाइन हंड्रेड रुपीज़ के हम लोग प्रॉफिट में हैं। So thank you. And order book में देख लेते हैं, स्टॉप लॉस वगैरह सारे के सारे हम लोग लग चुके हैं। आठ सौ तेरह रुपये नब्बे पैसे के मेरे स्टॉप लॉसेस हैं, आठ सौ ग्यारह रुपये चालीस पैसे की एंट्री पॉइंट्स हैं। ओके, सो trade अपना चल रहा है, कोई बड़ा मूव होता है इसके अंदर तो आप लोगों को इन्फॉर्म करते हैं, अदरवाइज कोई एक्टिविटी करते हैं इसके अंदर तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। So thank you and wait करते हैं। तो traders, अभी इस समय यहाँ से बाहर निकलने का है। प्राइस देखिए डाउन साइड की तरफ था, हमें तभी निकल जाना चाहिए था because target से ज़्यादा हमें यहाँ पर अपना रिस्क एंड रिवॉर्ड मिल रहा था। सो ट्वेल्व थाउजेंड के करीब अपना प्रॉफिट यहाँ पर चल रहा होगा। ट्वेल्व थाउजेंड ज़्यादा रिस्क लेने वाला नहीं है, जो भी प्रॉफिट हम लोगों को मिला हम लेकर के निकलेंगे। सो ऑर्डर बुक में जाते हैं एंड मॉडिफाई, इसको कर देते हैं सीधे हम लोग मार्केट प्राइस पर। चलिए fully executed. And position book में देखिए ग्यारह हज़ार तीन सौ तेरह रुपये चार पैसे, परफेक्ट। एंड Budget Session के अंदर भी हम लोगों ने करीब ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास अपना प्रॉफिट आज का बुक किया। Ninety nine point eight zero पर हम यहाँ से बाहर निकले हैं। Eleven thousand three hundred and thirty rupees का प्रॉफिट है। मेरे लिए एक बहुत अच्छा, बहुत सेटिस्फाई, एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में करीब हम लोगों ने ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड प्लस के आसपास का प्रॉफिट बुक किया था। वो कभी कभी होता है, ये अपना नॉर्मल है। ऐसा अगर हमें प्रॉफिट होता है ten thousand, eleven, twelve, thirty, इतना ये नॉर्मल है। वो ट्वेल्व ट्वेंटी थाउजेंड हो गया तो वो तो कभी कभी हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि एक बार ट्वेंटी हो तो हर बार मेरा twenty, twenty two, twenty five होगा, तो ऐसा कभी कभी होगा। आ, कल के भी वीडियो में हमने कहा था कि दूसरी या तीसरी बार हमको इस तरह का प्रॉफिट देखने को मिला था। सो अनफॉर्चुनेटली उतना बड़ा मूवमेंट आया और हमें प्रॉफिट मिल गया। ओके, फिलहाल आज का जो प्रॉफिट है ये हमारा eleven thousand three hundred and thirty rupees का प्रॉफिट है। एंड यहाँ पर जो हमको अपनी एग्जिट प्राइस मिला है seven ninety nine point eight zero का, जो हमारा प्री डिफाइंड लेवल था अपना seven ninety nine point eight zero, exact हम इसी पॉइंट पर निकल गए थे। मार्केट ऑर्डर लगाया है बट <laughs> प्राइस जो हमको मिला seven ninety nine point eight zero का प्राइस मिला। ओके, सो I hope कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ आपने इसे सीखा होगा। सो thank you and अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। अगर कोई अच्छा सा trade हमको मिलता है तो आप लोगों के साथ उसको हम जरूर शेयर करेंगे। आई सी आई सी आई बैंक का trade ये हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था। सो आज के ट्रेडिंग सेशन हम लोग यहीं पर खत्म करते हैं। Thanks and we will meet again.